स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। भर्ती 2021 चालीस हजार सफाई कर्मी भर्ती आवेदन फॉर्म यूपी में। जी हाँ दीदी, यूपी में चालीस हजार सफाई कर्मी वैकेंसी स्टार्ट हो चुकी है। अप्लाई ऑनलाइन जल्द से जल्द करें, आठवीं पास करें आवेदन। और अधिक जानकारी के लिए आगे वीडियो पूरा देखते रहें। यूपी सरकार बहुत जल्द सफाई कर्मी भर्ती 2021 के लिए ऑनलाइन ऑफलाइन आवेदन फॉर्म आमंत्रित करने जा रही है। अभी तक मिली जानकारी के अनुसार कुल चालीस हजार पदों के लिए आवेदन आमंत्रित होने की उम्मीद है। इसी संबंध में और अधिक जानकारी के लिए पूरा वीडियो देखें। यूपी सफाई कर्मचारी भर्ती 2021 चालीस हजार, जी हाँ चालीस हजार सफाई कर्मी भर्ती स्टार्ट होने वाला है। क्या आप भी यूपी में सरकारी भर्ती के लिए आवेदन करना चाहती या चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने कैबिनेट के फैसले में चालीस हजार संविदा, ध्यान दें संविदा सफाई कर्मचारी की भर्ती को मंजूरी कर लिया है और इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन कभी भी जारी हो सकता है। सफाई कर्मचारी भर्ती 2021 का संगठन का नाम उत्तर प्रदेश नगर निगम बोर्ड। कुल पद कितने हैं? चालीस हजार। पद का नाम क्या है? सफाई कर्मचारी। योग्यता आठवीं पास होना अनिवार्य है। आयु सीमा 18 से 40 वर्ष तक। नौकरी का स्थान उत्तर प्रदेश। आवेदक दिनांक जल्द ही घोषणा होगी। यूपी सफाई कर्मचारी, यूपी सफाई कर्मचारी 2021 ग्रामीण सफाई कर्मी का वेतन मान बावन सौ रुपये और अठारह सौ ग्रेड पे।
अधिकतर दीदी आपके क्वेश्चन आते रहते हैं तो कुछ आपके क्वेश्चन के आंसर मैं इस वीडियो में देना चाहूँगी। पहला प्रश्न एक दीदी ने किया है, यूपी सफ़ाई कर्मचारी भर्ती 2021 के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू हो रहे हैं? तो दीदी आपका उत्तर है, आवेदन तारीख जल्द ही अपडेट की जाएगी। दूसरा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कितने सफ़ाई कर्मियों की भर्ती होनी है? तो इन दीदी का उत्तर है, अभी तक मिली जानकारी के अनुसार कुल चालीस हज़ार सफ़ाई कर्मचारी के पदों पर भर्ती की तैयारी चल रही है। और एक दीदी का क्वेश्चन है, यूपी सफ़ाई कर्मचारी भर्ती 2021 आवेदन हेतु आयु सीमा क्या होनी चाहिए? तो उत्तर है, इसके लिए आयु सीमा 18 से 40 वर्ष रखी गई है। यूपी में सफ़ाई कर्मी बनने के लिए कोई अनुभव भी नहीं चाहिए क्या? तो उत्तर है हाँ, इसके लिए नगर निकाय में एक वर्ष का अनुभव होना जरूरी है। अगर आप लोगों को इस भर्ती में आवेदन करना है तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, आइए जानते हैं पूरे वीडियो में विस्तार से। उत्तर प्रदेश के सभी लाभार्थियों के लिए उत्तरप्रदेश सफाई कर्मी भर्ती 2021 का लाभ उठा सकते हैं। इस भर्ती का लाभ लेने के लिए उन सभी लाभार्थियों को आवेदन करना होना होगा। आइए जानते हैं यह योजना किसकी। उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने यहाँ के युवाओं के लिए उत्तरप्रदेश सफाई कर्मी भर्ती निकाली है। इस भर्ती में आवेदन उत्तर प्रदेश के लाभार्थी कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश के सरकार ने माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने इस योजना का आरंभ कैबिनेट की मीटिंग में किया था। वहां पर उन्होंने उत्तरप्रदेश सफाई कर्मी भर्ती 2021 की घोषणा की थी। चालीस हजार सफाई कर्मी भर्ती तुरंत भरे ऑनलाइन आवेदन फॉर्म। अगर आप आठवीं पास हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तरप्रदेश सफाई कर्मी भर्ती 2021 का आवेदन ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से जारी करने वाली है। इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी। उत्तर प्रदेश सरकार ने चालीस हजार सफाई कर्मी भर्ती 2021 की घोषणा की है। संगठन का नाम उत्तर प्रदेश नगर निगम बोर्ड। कुल पद चालीस हजार। पद का नाम सफाई कर्मी। योग्यता आठवीं पास। आयु सीमा अठारह से चालीस वर्ष। नौकरी का जगह उत्तर प्रदेश। आवेदन करने की दिनांक जल्द ही घोषणा की जाएगी। दीदी अभी तक इसका कोई डेट नहीं फिक्स हुआ है, कोई तारीख नहीं क्लियर हुआ है। तो जैसे ही डे-, डेट क्लियर होगा, तारीख क्लियर होगा, हम आप सभी को अवगत करा देंगे। इसके लिए आप सबसे पहले हमारे Prerana tv Channel को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए।
अनुसूचित जातियों और अन्य पिछड़े वर्गों के आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के आधार पर दिया जाएगा। यह भर्ती महिला और पुरुष दोनों के लिए है। इस बात का आप लोग ध्यान दें। अगर आप स्वयं सहायता समूह की महिला हैं तो यह काम आप पा सकती हैं। जी हाँ, उत्तरप्रदेश सफाई कर्मी भर्ती 2021 को ऑफलाइन आवेदन करें। जी हाँ, ऑनलाइन आवेदन करें। उत्तरप्रदेश सफाई कर्मी भर्ती 2021 ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले उत्तरप्रदेश सफाई कर्मी भर्ती की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जिसका लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अब आप लोग के सामने प्रदेश सफाई कर्मी भर्ती 2021 का लिंक दिखाई देगा। आप लोगों को बस उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग उसके ऊपर क्लिक करेंगे, आप लोगों के सामने एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। उसमें जो भी जानकारी पूछी जाएगी आप सभी लोग को ध्यानपूर्वक भर देना है। अब आप लोगों को सबमिट, जी हाँ, सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जाते जाते एक बार फिर करना चाहूँगी कि अगर आप शहर में रहती हैं, नगर पालिका के अंतर्गत आती हैं, तो आप हमारे दूसरे चैनल Prerana tv Channel शहरी को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि उस चैनल पर आप सभी को राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन से जुड़ी जानकारी दी जा रही है। जी हाँ, क्योंकि शहर में बहुत तेज़ी से समूह बनाए जा रहे हैं, सब्जी बनाए जा रहे हैं और गरीब परिवार को आगे बढ़ाए जा रहे हैं, क्योंकि एसएचजी बनाना है और उनकी मदद करना सबसे बड़ा उद्देश्य राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन का यही है। तो चलिए दीदी, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। जय आजीविका।